इमांदारी काई नाम मैं अभी शुरू कर देता हूँ पर एक मसला है मैं तुम्हें दो तांबे की मोहरों से जादा नहीं दे सकती मुझे इल्म है कि ये बहुत कम है पर मेरे पास तो बस इतना ही है अगर जंगले में जंग लग जाता है तो मुझे इसके लिए ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा मैं आपकी परिशानी समझता हूँ मोहतरमा पर पेंट करना मेरा फर्ज है काम से कभी इंकार नहीं करना चाहिए विंसेंट एक मुफलिस इंसान था कई मरतबा ऐसी राते होती जब वो भूखा सो जाता पर चाहे जो भी हो जाए वो कभी अपने ग्राहकों से ज्यादा नहीं मांगता वो पूरा दिन कड़ी मशक्कत करता और उसी में मुतमईन रहता जो उसे मिलता एक रोज एक बहुत ही डौलतमंद ताजीर वहाँ आया उसन्या और उसके घराने ने थोड़े दिन उस गाउ में रहने का मनसूबा बनाया वो ताजीर गाउ में दाखिल हुआ एक बहुत ही बड़ी गाड़ी में सवार होकर और उसके पीछे और कई गाड़ियां आई जो खलों से और कपडों से लदी थी काउवाले हैरत जदा खड़े देखते रहे जब ये पूरा काफिला उनके सामने से गुजरा अगले ही दिन ताजीर ने विंसेंट को तलब किया जब विंसेंट ताजीर के घर दाखिल होने को था उसे उसका दोस्त टॉम मिला अरे विंसेंट तुम कहां तश्रीफ ले जा रहे हो कैसे हो टॉम मैं उस तिजारतगार के पास जा रहा हूँ उसके पास मेरे लिए कुछ काम है ऐसा क्या सुनो वो बहुत रही शक्स है ये एक अच्छा मौका है तुम्हें उससे ज्यादा पैसा लेना चाहिए उसकी वनिसवत जो तुम दूसरों से लेते हो यही मुनासिब है और मुझे यकीन है कि तुम्हें पैसा देने में उसे अतराज नहीं होगा नहीं टॉम ये मुनासिब नहीं है मैं उससे ज्यादा पैसे नहीं लोगा जो मैं दूसरों से लेता हूँ ये फरेब होगा अगर वो मेरा काम पसंद करे तो फिर वो मुझे जादा देने का फैसला कर सकता है पर मुझे इमानदार रहना होगा और उन्हें सही महनताना बताना होगा मैं तुम्हारा दोस्त हूँ विंसेंट और मैं तुम्हारी इमानदारी की इज़त करता हूँ पर एके लिए इमानदारी ही तुम्हारा पेट नहीं भर सकती तुम इतनी कड़ी मशक्कत करते हो पर इस गाउं में लोगों के पास इतना पैसा नहीं होगा कि वो तुम्हें मुनासिव महंताना दे मेरी सलह मानो, उसने जो काम तुम्हारे लिए रखा है उसके लिए तुम्हें उनसे पाच सोने की महरे मागनी चाहिए पाच सोने की महरे? नहीं, मैंने कभी भी किसी से पाच सोने की महरे महंताने में नहीं ली मैं तुम्हारी फिक्र से वाकिफ हूँ दोस्त और शुक्रिया मेरा ख्याल रखने के लिए पर जो भी मैं कमाता हूँ, उसमें मेरा ठीकठा गुजरा चल जाता है फैर, मैंने अपना फर्स पूरा किया और अब ये तुम पर मुनस्सिर है विंसेंट ने अपने दोस्त को अलविदा कहकर हाथ हिलाया और आगे बढ़ा वो समझ गया था कि टॉम के दिल में उसके लिए भलाई का एहसास ही है जब विंसेंट ताजीर के घर के अंदर पहुचा, तो वो सकते में रह गया वो किसी महल से कम नहीं था ओहो आदाब, तुम जरूर विंसेंट हो, वो पेंटर हाँ, मैं वो ही हूँ हूँ हुजूर, आपके पास मेरे लिए कुछ काम था ओहाँ, मेरी कष्टी का रखवाला बाहर गया है और वो कल दोपहर तक ही वापस आएगा पर मुझे कष्टी को पेंट कराने की जरूरत है क्या आज रात भर में तुम उसे पेंट कर सकोगे हाँ, मैं कर सकता हूँ, कष्टी कहा है मैं इसी वक्त काम शिरू कर दूँगा ओ, पर तुमने मुझे बताया नहीं कि मुझे तुमें कितना महंताना देना होगा मैं एक कष्टी को पेंट करने के लिए चार तामबे के सिक्के लेता हूँ, मैं उससे कम आपसे नहीं ले सकता तामबे के चार सिक्के? बस इतना ही! खेर, जो महंताना तुम लेते हो उससे तुम्हें मैं एक पाई भी कम नहीं दूँगा तुम इसी वक्त अपने चार तांबे के सिके ले सकते हो कश्टी दर्या के साहिल पर है मुझे बुलाना जब पेंट हो जाए विंसिंट ने पैसा ले लिया वो बाजार गया और पेंट खरीदे और एक भी मिनट गवाएं बिना वो दर्या के तरफ रवाना हो गया जब वो शुरू करने ही वाला था उसने देखा कि कश्टी के दर्मियान एक छेद है ओ, ये खतरनाक साबित हो सकता है मुझे पहले इसे भरना चाहिए विंसिंट ने छेद भरा और फिर वो पेंट करने लगा वो घंटों बिना खाये पे ये काम करता रहा आखिर कश्टी पेंट हो ही गई वो वहाँ से गया और ताजीर को कश्टी देखने के लिए बुलाया ओहो, ये तो बहुत शानदार दिख रही है तुम उम्दा काम करते हो विंसिंट, ये लो ये चार चानदी के सिक्के और लो तुम इसके हकदार हो अगर मेरे पास पेंट कराने के लिए कुछ और होगा मैं तुम्हे फौरण गुलाऊंगा आप एक फिराकतिल इनसान है हुजूर अब मैं आप से इजाज़त चाहूंगा अगली सुबै ताजीर का खानदान उस कश्टी में तफरी के लिए निकल गया ताजीर ने उन्हें साहिल से हाथ हिला कर अलविदा कहा और वापस घर चला आया जब वो घर महुचा तो उसने देखा कि कश्टी का रखवाला चल कर उसकी तरफ आरा रहा हुजूर, आप यहां एक हफ़ते पहले तश्रीफ ले आए ओ हाँ, मेरे खानदान ने जोर दिया कि मैं आओं और गाओं देखूं वो अभी अभी कश्टी में अपनी पहली तफरी के लिए गए हैं क्या? नहीं, हमें इसी वक्त उन्हें वापस बुलाना पड़ेगा तुम इतने फिक्रमंद क्यों हो? मैंने सबसे उम्दा खेवनहारे को बुलाया है कि उनकी कश्टी गाओं के आसपास खे कराए, सब कुछ ठीक ही होगा आप समझ नहीं पारें हुजूर, उस कश्टी में ठीक बीचो बीच एक छेद है आपका खांदान डूब जाएगा, मैं आज उसके मरमत करने ही वाला था क्या? नहीं, मेरी बीवी, मेरे बच्चे आजीर और रखवाली दर्या के तरफ दोड़ गए पर कश्टी कहीं भी नजर नहीं आ रही थी उन्होंने घंटों उसे तलाश किया जेम्स, लिली मालकीन, क्या आप हमें सुन सकती है? पर वहां से कोई जवाब नहीं आया ताजीर घुटनों के बल गिर गया और रोने लगा ये मैंने क्या किया? मेरा खांदार मुझे उन्हें कभी उस कश्टी पर नहीं जाने देना चाहिए था जब वो खुद पर इल्जाम लगाते हुए वहां बैठा था उसके बीवी और बच्चे उसी कश्टी में वापस आये क्या हुआ जानू? तुम रो क्यों रहे हो? क्या? तुम सब महफूज हो? ओ, मैं इतना फिक्रमन था उसकश्टी में एक बहुत बड़ा च्चेत था मुझे लगा मैंने तुम सब को खो दिया है उसकश्टी में कोई च्चेत नहीं था हुजूर, वो तो बिल्कुल नहीं जैसी है मुझे इतने खुशी है कि आप सब महफूज हैं पर मैं ये समझ नहीं पा रहा कि ये कैसे मुम्किन है मुझे ये हकीकत मालूम है कि वहाँ एक बहुत बड़ा च्चेत था ठीक कश्टी के बीचो बीच जाने से पहले मुझे उसके मरम्मद करने का मौका नहीं मिला अगर किसने उसके मरम्मद की ताजीर ने कुछ देर सोचा, फिर वो समझ गया कि क्या हुआ था और फौरण उसने विन्सेंट को बुलवा भेजा विन्सेंट ताजीर के घर पर आया विन्सेंट, ये लो मेरे दोस्त अब ये है क्या? ये तुम्हारा इनाम है, सोने की सौ महरे क्या? इनाम किस बात के लिए? तुम्हारी मेहनत और इमानदारी के लिए इनाम तुमने मेरे खानदान की जान बचाई है विन्सेंट तुमने कश्टी के छेद को भर दिया ये तुम्हारा काम नहीं था और तुमने उसके लिए मुझसे अलग से महनताना भी नहीं लिया पर हुजूर सोने की सौ मोहरे बहुत जादा ही है एक कश्टी का छोटा सा छेद भरने के लिए सोने की सौ मोहरे भी कुछ नहीं है उसके मुकाबले जो जाने तुमने बचाई है विन्सेंट ले लो विन्सेंट को अपनी तकदीर पर यकीन नहीं हो रहा था कल तक वो बस एक पेंटर था जो घुजारे तक ही कमा सकता था और आज वो सोने का मालिक था उस दिन के बाद से विन्सेंट कभी भूखे पेंट नहीं सोया क्योंकि उसे अपनी इमानदारी के लिए इनाम मिल चुका था